हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Renuka Home kitchen में। आज हम बनाएँगे Chattisgarh की famous recipe Fara. इसे बनाने के लिए हमने यहाँ चावल का आटा लिया है। ये बाज़ार में आसानी से मिल जाता है। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे घर पर मिक्सी में भी पीस सकते हैं। यहाँ हमने चावल का आटा लिया है। मोयन के लिए हमने थोड़ा सा Oil डाला है और स्वाद अनुसार नमक। इन सभी को मिक्स करने के बाद हम हल्के गुनगुने पानी से इसका एक डो तैयार करेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसका एक अच्छा सा डो तैयार कर लेंगे। डो हमारा रेडी हो गया है। इसे हम 10 मिनट रेस्ट के लिए रख देंगे। 10 मिनट हो गए हैं। अब हम हाथों में थोड़ा Oil लगाएँगे और अपने हाथों को ग्रीस कर लेंगे। डो में से हम थोड़ा आटा लेंगे और इसकी छोटी छोटी सी लोई काट लेंगे। अब इसे हम हाथों से दबाते हुए ऐसे लंबा लंबा रोल करेंगे। आसानी से ये बन जाता है। देखिए ये बन के तैयार हो गए हैं। अब हम एक चलनी लेंगे और इसमें हम Oil लगाकर इसे भी ग्रीस कर लेंगे। अगर आपके पास कोई मोमोज़ स्टेनर हो तो आप उसमें भी ये रेसिपी बना सकते हैं, या भगोने के ऊपर कपड़ा लगाकर भी आप ये रेसिपी आसानी से बना सकते हैं। हमने यहाँ पर एक भगोना लिया है और इसमें पानी डालकर इसे गर्म होने के लिए रख दिया था। पानी हमारा गर्म हो गया है। अब इसके ऊपर से हम एक जाली रख रहे हैं और उसे हम ढक देंगे। 10 मिनट में ये फरे बनके तैयार हो जाते हैं। आप चाहें तो इन्हें ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन हम इसे और भी टेस्टी बनाएंगे। इसके लिए हमने एक कढ़ाई ली है और इसमें Oil डाला है। साथ ही हम इसमें Rai डालेंगे, Jeera डाल रहे हैं, सफ़ेद तिल डाल रहे हैं, Hari mirch, इन सभी को फ्राई कर लेंगे। कश्मीरी लाल मिर्च डाली है और थोड़ा सा नमक। अब इनमें हम अपने बनाए हुए फरे डालेंगे और इन सभी को फ्राई कर लेंगे।
फ्राई करने के बाद ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। अगर आप बच्चों को देना चाहते हैं तो आप हरी मिर्च को स्किप कर सकते हैं। टिफ़िन में भी आप ये रेसिपी दे सकते हैं। कम समय में ये आसानी से बन जाती है। देखिए हमारी रेसिपी बनकर तैयार हो गई है। इसे हमने केचप के साथ सर्व किया है। आप इसे किसी भी चटनी या केचप के साथ सर्व कर सकते हैं। आप इसे चाय के साथ इंजॉय कर सकते हैं। आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स पर बताएँ और अपने अनुभव Renuka Home kitchen के साथ ज़रूर शेयर करें। हमारी ये रेसिपी देखने के लिए आपका धन्यवाद।